मंत्री हैं आतिशी, उनके ऊपर भी ईडी का जो कि समन जारी कर दिया गया है, तो इसको आप लोग किस नज़रिए से देखते हैं? अगर हम लोग लोकसभा चुनाव की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है, तो आप लोगों के पार्टी की किस प्रकार की तैयारी, इंडिया गठबंधन में शामिल भी हैं आप लोग, सबसे बड़ा नियोक्ता माना जाता है भारत का, लेकिन अभी पाँच हज़ार छः सौ लगभग छियानवे पद असिस्टेंट लोको पायलट के भी आए हैं, तो उसमें पटना में तमाम जो स्टूडेंट हैं उन्होंने धरना प्रदर्शन भी किया। लोकसभा चुनाव की सरगर्मी हर पार्टी के ऊपर अब चढ़ चुकी है और धीरे धीरे सभी पार्टियां चुनाव प्रचार के लिए ग्रामीण स्तर पर अब पहुंचना शुरू कर दी हैं। और कहिए इंडिया गठबंधन हो और सामने जो है कि एन डी ए है, और एन डी ए में सभी जो घटक दल हैं वो धीरे धीरे एन डी ए भी अपनी तरफ जोड़ने का प्रयास कर रही है। अभी हाल ही का आपने बिहार में देखा होगा नीतीश कुमार को जिस प्रकार से इन्होंने जोड़ा है। और इसी भी देखिए हमारे साथ आम aam aadmi party के मिर्जापुर के जिला मीडिया प्रभारी और प्रवक्ता वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। चूँकि इसमें aam aadmi party के ऊपर ईडी का बहुत ज़्यादा अटैक चल रहा है और चूँकि लोकसभा चुनाव आने वाला है तो सभी लोगों सभी लोग जितने भी लोग हैं इसको उसी से जोड़ करके देख रहे हैं कि लोकसभा चुनाव के पहले ही ईडी का छापा जो अलग जो विपक्षी पार्टियां उन पर क्यों पड़ता है। इन सब तमाम बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ aam aadmi party के जिला मीडिया प्रभारी और प्रवक्ता Satyendra Singh जुड़े हुए हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका चैनल पर।
धन्यवाद प्रवीण जी।
जैसा कि इसमें ये ईडी के द्वारा कहिए आपके मुख्यमंत्री हो या फिर आपके पूर्व के दो नेता अभी जेल में ही बंद हैं और अभी आपके जो शिक्षा मंत्री हैं आतिशी, उनके ऊपर भी ईडी का जो कि समन जारी कर दिया गया है, तो इसको आप लोग किस नज़रिए से देखते हैं?
यह पूरी रूप से पूरी तरह से पूर्ण रूप से जो है द्वेषपूर्ण राजनीति का जो है ये लोग पदार्पण कर दिए हैं और भारतीय राजनीति को दूषित कर दिए हैं। जो अब तक भारतीय राजनीति का लोकतंत्र था उसको उस लोकतंत्र को ये लोग ख़त्म करना चाहते हैं, विपक्ष को ख़त्म करके।
तो आ, ऐसा है क्यों देखा जाता है कि जब भी चुनाव आता है, चाहे अभी पश्चिम बंगाल का चुनाव रहा हो या फिर अभी लोकसभा का चुनाव आने वाला, तो इसी समय ईडी ज़्यादा एक्टिव हो जाता है। अभी ममता बनर्जी के ऊपर उसमें छापा पड़ा हुआ था, अभी आपके तमाम पार्टी के नेता हैं, कुछ को तो जेल भी भेज दिया गया, अभी कुछ लोगों पर, अभी आपके मुख्यमंत्री पर ही इनकी नज़र टिकी हुई है।
ये लोग धन बल से और धमकी दे करके, डरा धमका करके बड़े नेताओं को अपने पाले में करना चाहते हैं, जो कि aam aadmi party पर कतई लागू नहीं होगी। aam aadmi party का उद्भव एक आंदोलन से हुआ है और यह क्रांतिकारी पार्टी है। अब तक कोई नहीं डिगा है, चाहे हमारे शेरे संजय सिंह हो जो उत्तर प्रदेश के प्रभारी हैं, राज्यसभा सांसद हैं, चाहे मनीष सिसोदिया जी हैं, चाहे सत्येंद्र जैन जी हैं, ये सभी लोग अपने सिद्धांतों पर आज भी टिके हुए हैं। और जो जेल जाता है, जो प्रताड़ित होता है, जैसे नेशनल मंडेला जी थे, वह लोकतंत्र की नए इतिहास को लिखता है, नया पर्याय लोकतंत्र का बनाता है। तो हम लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है। हमारे साथ जनमत है, छुपा हुआ जनमत है। जनता aam aadmi party के त्याग को, बलिदान को, उसके कार्यों को जो है अनुकरण करती है, उसको सम्मान देती है और उसको मानती है।
अब संजय सिंह अभी तो जेल में बंद है, लेकिन उनकी लड़की जो है अब इसमें मैदान में आ चुकी है और अब कहीं ना कहीं पहली बार ही उनको देखा गया है, जिस प्रकार से अभी भाषण रैली वगैरह में दे रहे हैं, पहली बार ही देखा गया बाहरी बाहरी परिक्षेत्र में।
भाई संजय सिंह की या केजरीवाल जी की लड़की ही नहीं, aam aadmi party से जुड़ा हुआ विचारधारा से एक एक पूरे देश का लड़का और लड़की जो है केजरीवाल और संजय सिंह के लड़के और लड़कियां हैं। ये लोग कल्पना नहीं कर सकते कि कितने लड़कियां और लड़के जो है aam aadmi party के हैं, जो कि इतिहास को बदलने के लिए प्रयत्नशील हैं।
जैसा कि देखिए, इनका कहना है कि द्वेष भावना को रख करके भाजपा सरकार इनके ऊपर कहिए ईडी को एक कठपुतली बना दिया है, ऐसा इन लोगों का कहना है। फिलहाल अगर हम लोग लोकसभा चुनाव की अगर बात करें तो बहुत ज़्यादा समय नहीं बचा है, तो आप लोगों के पार्टी की किस प्रकार की तैयारी, इंडिया गठबंधन में शामिल भी हैं आप लोग, तो किस प्रकार की तैयारी है यूपी में?
भाई तैयारी वो करता है जिसका कोई विचारधारा नहीं होता है। हम लोग पंजाब में चाहे दिल्ली में सरकार चला रहे हैं, उसी आधार पर मध्य प्रदेश में भी राजनी रागिनी अग्रवाल जी और तमाम तरह के जो है, चंडीगढ़ में हम लोगों का ही मेयर था, लेकिन उसको गलत ढंग से जो है इनवैलिड कुछ पार्षदों को दिखा करके गलत ढंग से जो है हमारे साथ धोखा हुआ।
जैसे कि आप अभी वो बैलेट पेपर से चुनाव हुआ था, अभी आप लोगों के कहिए तो इंडिया पूरे गठबंधन की जितनी पार्टियां सभी लोगों की यही मांग है कि ई वी एम को हटा करके बैलेट पेपर से चुनाव हो। तो अभी जिस प्रकार की आप धांधली की बात कर रहे हैं कि इनवैलिड घोषित कर दिया गया, तो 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 क्या ऐसे जब बैलेट पेपर से होगा तो ऐसी धांधली नहीं देखने को मिलेगी?
भाई यह तो प्रवीण जी आप देख रहे होंगे, सुप्रीम कोर्ट के अधिवक्ता ग्रुप बना करके बड़े ऊंचे स्तर के ई वी एम के खिलाफ पूरे प्रदेश में, पूरे देश में, एक एक जिले में आंदोलन कर रहे हैं कि ई वी एम में किस ढंग से धांधली होती है। ये तो पूरा देश देख चुका है। वो सारे जनपदों में वो लोग आंदोलन कर रहे हैं और दिखा रहे हैं कि कैसे धांधली होती है ई वी एम द्वारा।
तो मुख्य निर्वाचन आयोग के द्वारा सफाई भी तो दिया गया है कि मतलब ऐसी मतलब कहिए तो उसको कोई हैक कर ही नहीं सकता, उनका कहना है हैक करना नामुमकिन सा चीज़ है।
मैं अपने देश की संस्थाओं का सम्मान करता हूं, मुख्य निर्वाचन आयुक्त का भी सम्मान करता हूं महोदय का, लेकिन वो भी सत्ता से प्रेरित हैं, वो भी मनुष्य हैं, उनको भी डर है, उनका भी परिवार है, उनकी भी नौकरी है। मैं नहीं कह सकता कि वो क्यों ऐसा कर रहे हैं, ये तो भाई वही बता सकते हैं।
चलिए इंडिया कहिए आपके अगर पार्टी के अगर हम लोग उत्तर प्रदेश में बात करें तो क्या कुछ सीटें मिलने की उम्मीद है, कितनी सीटों पर चुनाव लड़ सकते हैं आप लोग यहाँ यूपी में?
भाई देखिए, हमारे जो भी पार्षद जीते इतनी संख्या में, डेढ़ सौ हमारे पार्षद हैं और नगर पालिका, नगर पंचायत मिला के लगभग बारह हमारे चेयरमैन हैं और मतदान की स्थिति देखिए तो हम लोग अच्छा मत पाए हैं हर सीट पर, तो उस हिसाब से हमको सीट मिलनी चाहिए और हमारा उच्च नेतृत्व जो है, राष्ट्रीय कार्यकारिणी जो निर्णय लेगी, हम उसके साथ हैं।
हम्म। आ, तो मतलब आगे भविष्य में अभी इंडिया गठबंधन में ही रहेंगे या फिर छटकने का कोई चांस तो नहीं है?
भाई यह देखिए, यह तो बड़े नेताओं का, राष्ट्रीय स्तर नेताओं का जो राष्ट्रीय कार्यकारिणी है, जो चुनाव समितियां हैं, उसका निर्णय उनका होता है।
हम्म।
वो जो निर्णय लेंगी, हम कार्यकर्ता हैं, हम उनके साथ अपने पार्टी, अपने संगठन, अपने विचारधारा के साथ काम करेंगे।
आ, क्या मुद्दे रहने वाले हैं लोकसभा चुनाव के अगर हम लोग बात करें तो इसमें मतलब आपकी पार्टी का क्या मुद्दा लेकर के आप लोग गांव-गांव जाने वाले हैं?
भाई हमारी मुद्दा जो aam aadmi party का जो मुद्दा होता है वो जनता से जुड़ा हुआ होता है। स्वास्थ्य, शिक्षा, बिजली, ये ये सब चीज़ें यदि नहीं रहेंगी, सिंचाई, किसानों के लिए उचित मूल्य पर खाद, तब तक देश का विकास नहीं होगा। बेरोजगारों को रोजगार मुहैया कराना, तमाम बातें ऐसी हैं जो कि हमारे मुद्दे वहीं पुराने ही मुद्दे रहेंगे और प्रखर रूप से हम उसके लिए जनता तक लेके जा रहे हैं और जाते रहेंगे।
आ, रेलवे की अगर हम लोग वैकेंसी की बात करें तो रेलवे सबसे बड़ा नियोक्ता माना जाता है भारत का, लेकिन अभी पाँच हज़ार छः सौ लगभग छियानवे पद असिस्टेंट लोको पायलट के भी आए हैं, तो उसमें पटना में तमाम से जो स्टूडेंट हैं उन्होंने धरना प्रदर्शन भी किया था, तो उसके बाद अभी जो कोचिंगें संचालित हैं उनको बंद करवा दिया गया और उनके ऊपर लाठीचार्ज भी हुआ है, तो इसको आप किस रूप में देखते हैं? आप भी प्रयागराज में रह चुके हैं, तो प्रतियोगी परीक्षार्थियों को किस नज़रिए से देखते हैं इसमें?
भाई यह तो आज का भविष्य युवा का कोचिंग जो अच्छे मार्गदर्शक होते हैं उस पर टिका हुआ है और अच्छे मार्गदर्शकों को, को जो है गलत ढंग से उनके ऊपर, जैसे कोई मुस्लिम है, कोई बैकवर्ड है या कोई अपर क्लास का ही है, दूसरे पार्टी से यदि जुड़ा हुआ है या नहीं जुड़ा हुआ है, तो ऐसे लोगों पर वो लोग अटैक करते हैं। जो पूंजीपति जो कोचिंग चलाते हैं, जो सही मार्गदर्शन नहीं देते, उनको वहीं बढ़ावा देते हैं, क्योंकि उनको तो चंदा चाहिए।
हम्म। आ, नहीं, जैसे अभी जब लाठीचार्ज अभी पटना में हुआ है तो उसको किस नज़रिए से देखते हैं? लोगों को अनुमान था कि लगभग पचास हज़ार सीट आएगा, क्योंकि रेलवे ने खुद कहा है कि हमारे पास दो लाख वैकेंट सीट है, तो ये ऊँट के मुंह में जीरा नहीं कर सकते हैं इसको। आज छः साल साल बाद वैकेंसी आ रही दो हज़ार अठारह के बाद अभी दो हज़ार चौबीस में।
यह तो बड़े भाई जो है, यह तो दो हज़ार चौदह के बाद से ही स्थिति है। उन्होंने कहा था दो करोड़ हम नौकरी देंगे, आज तक क्या हुआ?
हम्म।
प्रयागराज में जो है निकाल निकाल के बच्चों को मारा गया था, तो आप भी प्रयागराज में रहे हैं, वहीं से आपका उद्भव हुआ है।
जी जी।
तो ये पटना ही नहीं, पूरे देश की यही स्थिति है कि युवा परेशान है और बेरोजगारी को, गरीबी को, महंगाई को छुपाने के लिए ये लोग धर्म का आडंबर करते हैं, उसका फैलाव करते हैं, मंदिर मुद्दा उठाते हैं ताकि ये सब मुद्दे दब जाएं। ये तो सब सर्व सार्वजनिक बात है, सभी जानते हैं इस बात को।
हम्म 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 चलिए देखिए अभी बिहार के अगर हम लोग थोड़ी सरकार की अगर बात करें तो तेजस्वी ने देखिए अभी मेडिकल की बात की थी कि मतलब आप बीमार होंगे तो मंदिर जाएंगे कि मेडिकल जाएंगे, तो अभी वहीं देखिए उनकी सरकार वहाँ गिर भी गई है, तो उसको किस नज़रिए से आप आप लोग देखते हैं?
भाई मंदिर या धर्म ये व्यक्तिगत भावनात्मक संबंध है, जो जिस धर्म का रहेगा वो अपने आदर्श को मानेगा।
हम्म जी
और चिकित्सा, शिक्षा ये सब मानव कल्याण के लिए होता है। तो उन्होंने इस दृष्टिकोण से कहा है कि मानव कल्याण पहले, जब हम जिंदा रहेंगे तब तो धर्म की आस्था करेंगे, राम को पूजेंगे, अल्लाह को पूजेंगे, ईसा मसीह को पूजेंगे, लेकिन जब हमारा जीवन ही नहीं रहेगा तो उनका कहना इस दृष्टिकोण से बिल्कुल सही है।
जी
यदि इस दृष्टिकोण से वो कहे हैं तो पहले हम स्वस्थ रहें, उसके लिए चिकित्सालय चाहिए।
हम्म जी जी अ, अभी अभी जगत गुरु रामभद्राचार्य अभी कुछ दिन पूर्व ही अभी बीमार हुए हैं, अभी उनको भी वो भी हॉस्पिटल ही गए हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी तंज कस रहे हैं कि जब अभी बीमार हुए तो उनको मंदिर जाना चाहिए ना, मेडिकल में फिर क्यों चले गए, अस्पताल क्यों जाना पड़ गया उनको?
मंदिर तो बनते रहेंगे, बन भी गया है। ये तो भाई वो लोग जो कमेंट किए हैं, जो टिप्पणी किए हैं, ये तो वही बता सकते हैं।
हम्म जी
हम तो उनका भी सम्मान करते हैं, धर्म का भी सम्मान करते हैं, लेकिन जनहित का कार्य होना चाहिए।
चलिए देखिए जाते जाते हम चाहेंगे कि आ, क्या अपील करना चाहेंगे जनता से कि अभी लोकसभा चुनाव में मतलब एक दो महीने की देरी है, तो क्या जो वोटर हैं क्या देख करके कैंडिडेट को वोट करें, किस प्रकार से वो कैंडिडेट को वो देख पाएँ कि हाँ वो हमारे लायक काम कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं?
मैं जनता से यही अपील करता हूं कि ये लगभग दस साल से ये लोग लगे हुए हैं और दस सालों में केवल इनके पास धर्म का ही एक एजेंडा है। जो किसानों के मुद्दे हैं, सिंचाई कैसे होंगे, फसल कैसे पैदा होगा, आई I T का स्तर आप देख चुके हैं कि कितना विश्व में सबसे नीचे पायदान पर जा रहा है हमारा इंस्टीट्यूट जो है हर जगह के, उस पर ये लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। चिकित्सालय में जो एम्स बनाए गए हैं वहाँ उचित कर्मचारी तक नहीं हैं अभी भी। जो आपके चिकित्सालय नए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बने हैं उसमें नहीं स्टाफ है।
हम्म
तो ये लोग इस पर ध्यान देते ही नहीं कभी।
जी चलिए देखिए हमारे साथ देखिए aam aadmi party के जो है कि प्रवक्ता जुड़े हुए थे, जिला मीडिया प्रभारी हैं मिर्जापुर से और लगातार एक्टिव रहते हैं मिर्जापुर में ये लोग।
हम्म।
तो आगामी भविष्य में लोकसभा चुनाव आने वाला है तो उसको लेकर के भी ये इंडिया गठबंधन के साथ रहेंगे और यहाँ पर चुनाव प्रचार भी करने वाले हैं। और जैसे कि शिक्षा और प्राथमिक उपचार की बात कर रहे हैं कि जो कैंडिडेट इस प्रकार की बातें रखेगा सामने तो उसी को वोट देने की ये बात भी कर रहे हैं। और आगे भविष्य में हम ऐसे ही और भी तमाम जो है कि पदाधिकारियों से आपसे मुलाकात कराते रहेंगे जिनके मुद्दे जैसे कि इनका अपना मुद्दा बता रहे हैं वैसे उनके अपने अपने तमाम मुद्दे होंगे तो उनको हम आप तक पहुंचाने का भी प्रयास करेंगे। ऐसे ही जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ।